क्या अधूंपूर के बाल ब्रिद आश्रम में खाना अच्छा नहीं मिलता बुजूर्गों के साथ मार पिटाई की जाती है और बच्चों को मारा जाता है ऐसा ही एक मामला एक बुजूर्ग ने कल शोशल मीडिया पर एक वीडियो जो है देखने को हमें मिला कि अधूंपूर के ओपर लगा रहे हैं मुझे यहां पर रहते हुए 5 साल होगें और बुजूर्गों को फिर दांटे हैं वह जहां खाना बहुत अच्छा नहीं मिलता है च्छी हो रही है सबसे अच्छा काम है तो पता नहीं उनको क्या गलत भायमी हुई जा क्या कारण हुआ कि ऐसे ही कल हम रहान होगे बो देखकर कि आसे आसे वह बिर दाश्व में आसे हुगा में बिर आरोप लगाए गए हैं लेकिन हम सच्चाई जानना चाहते थे कि आखिरकार सच क्या है क्य वह सै जानने का प्रयास किया बावठी आज नमें यहां का काना जो है वह जो बहुत खारे हैं देखने कि आखकर क्या क्या कमिए इस खाने में लगी कि दौनवाइब गर्में खाते हैं बैसा ही खाना है बिल्कुल सादा और और पुस्टिउ और कि वह अब उस चक्त को एक बुजुर्ग जो काफी गंबीर आरोब जो हैं वो बाल बृद आश्रम अधूपूर के उपर लगा रहे हैं और सच्चाई क्या है यह जानने का प्रयास दैनिक सेर्श समझा ने किया और हम यहां पर पहुंचे हैं जानिक सेर्श समाचार में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अरुन शर्मा और इस समय हम मौझूद हैं उदूंपूर के बाल बृद आश्रम में यही वो बृद आश्रम है यहां पे कई बुजूर के कई बच्चे यहां पे रहते हैं और उन्हें किस तरह से यहां पे रखा जाता है वो बात करते हैं लेकिन कल एक बुजूर्ग दोबारा गंबीर आरोप लगाए गए हैं लेकिन हम सच्चाई जानना चाहते थे कि आखिरकार सच क्या है क्या वो बुजूर्ग जो है वो सच बोल रहे थे लेकिन हमने भी यहां पर आकर यहां अंदर आकर यह सच्चाई जो है उसे जाने का प्र बज़र्ग जो यहां पर रहते हैं देखिए यह जो बज़ों तो मत कर देखना नार। दोड़े तो यहां आकर हम मैं तो डेली यहां आता हूँ और डेली मैं यहां पर गीता का ज्यान इनको यहां पर सुनाता हूँ डेली सबको बज़र्गों को बिठाता हूँ ग्यारा मज़े से दो बज़े तक हम लोग बैठते हैं कठे और इनको मैं हमेशा पूछता हूँ कि अगर किसी को कोई तकलीफ है कोई कंप्लेंट है कोई परिशा नहीं है तो बताओ आपस में शेयर करेंगे लेकिन परसों तक तो कोई बात नहीं थी एक कल ही मैंने वो वीडियो पर देखा तो वो मुझे लगा कि पता नहीं क्या हो गया यहां वो क्यों ऐसा रियक्ट करते हैं कैसे बोल रहे हैं वो मुझे समझनी आई हाँ कि ये जरूर है कि हमारे पास बड़ा स्वादिश्ट भोजन नहीं बनता क्योंकि ये सारा इंसिचूशन हमारा चैली टेबल इंसिचूशन है और लोगों के डोनेशन से और लोगों के दान से चलता है जो कुछ हमारे बास साथविक और सादा भोजन होता है वो ही हम प्रोस्ते हैं जब कभी कोई लोग आकर यहां पर बच्चों को और बुर्दुर्गों को खाना खिलाते है तो अच्छा खाना भी बनता है बड़िया खाना भी बनता है स्वादिश्ट भोजन भी बनता है लेकिन जो आम तोर पर हम देते हैं वो साथविक भोजनी देते हैं और साला भोजन देते हैं हो सकता हूँ उनको भोजन हमारा पसंद नहीं आया हो तो उन्होंने ऐसी बातें जो हैं वो आगे जाकर कही है जो बड़ी दुख की बात है क्योंकि 25 साल से कोई ऐसी बात नहीं हुई अभी तक यहां 25 साल से सारे ही संदुष्ट हैं सारे लोग आते हैं आफिसर्स भी आते हैं बाहर से वियाई पीज भी आते हैं वो भी बच्चों से इंटरेक्ट करते हैं बज़र्गों से इंटरेक्ट करते हैं कोई ऐसी बात नहीं, आज तक नहीं होई, कल पता नहीं क्या हुआ, मुझे समय नहीं आई है, तो वो पुज़र के क्या अभी यहां रह रह रहे हैं और चले गए हैं? देखो हमने उनको ना जाने के लिए, कहा ना रहने के लिए, जैसे रह रहे हैं, वो रहते रहे हैं, हमें क ऐसे दो-चार और हो जाएंगे, तो यह इंस्टिउशन बंद हो जाएगा, क्योंकि यह डोनेशन बंद ही तो चल रहा है, अगर ऐसे लोग उल्टी सिधी बातें करते रहें, तो डोनेशन डोनर्स जो होते हैं, उनको भी तकलीव होती है, लेकिन मैं यह डोनर्स के यह साथ रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, कि यहां कोई बात ऐसी नहीं है, सारे मेडिया वालों ने, बाकी वालों ने आकर यहां कवर किया है, देखा है, यहां पर प्रेक्टिकली देखा है, खाना कैसा बनता है, और बच्चों के प्रति, जो बच्चों का भाव है, बच्चों की पुरत है उसको भी नोट किया है। तो मैं चाहता हूँ कि यह जाना चाहिए। मीडिया को पे चाहिए लोगों के सामने जो बात है वो क्लेर होनी चाहिए। साफ होनी चाहिए। शबी जो है बिगड़नी नहीं चाहिए इंस्टीशन की। धन्यवाब। मऄरी पिराई होती ज thé नहीं ख़ौना कासे मिलता है ठीक मिलता है कलेक आपके बुजर को अंकल यहां कह रहे थे कि ख़णा अच्छा नहीं मिलता है कि घ़दे आप बच्छों गबार को गपते आप सर मेर Nam रक्षिक शर्मा है तो कोई नहीं मारता हमको अगर कोई पढ़े नहीं तो फिर डांटे हैं सर अगर कोई किसी को मारेगा नहीं तो कोई डॉक्टर इंजीनियर या इतनी बड़ी बड़ी पोस्टों पे तो कोई ऐसे बीना पढ़े तो पहुचता नहीं है जो जो पहुंचे हुए हैं उनको पता ह ही हवा कि कैसे पड़ते हैं और अगर डांट ना पढ़े यह पिर कोई मारे मारते तो वैसे नहीं खर डांट ना पढ़े तो फिर बचे थोड़ी नपढ़ुत इंज तो फिर executed कि सर बहुत अच्छा़angiा जाता है हम को फोह हर बीजा मिल जाती है वार vendor कुह रॉर्च कि बच्चोंको नभोदे ही देचाले के लिए तुछ्द करुवा ता हूं और जहाँ पर सबस्क्राइब करों इस विधूर के लिए गुत पर चल रहा है। मैं क्या कहुं जीओ उन लोगों के लिए अगर कोई लोगों को पता नुट जाने पर आसा नहीं होना चाहिए था मैं तो कहता है मेरा तो जी विचार buffalo को जैसे आप लोग आए जैसे अपने पूछा मैन तो आप दो पता लिया आप इसको पता करेंगे आपको तो पूरा पता चलेंगा क्लियरन सोजाएगा कि क्या है आप देख लिए खाने को भी देख लिह निए तो बहुंग तो इसके लिए बा रहे मैं नहीं ... यादेगा रहने वाला हु तौ जहां खाना बहुत अच्छा भाहतली जां किसमे करूं कि और गजिए एक जोग फए मिल रहे हैं, सब कुछ मिर रहा है, सबसे अच्छा काम नहीं ही हैं, कोई बुरा नहीं, किसी ने कोई गर्जी कम की यह किया, किसी से काम नहीं किया, गरिमों का मारने के लिए किया, यहाँ की बाप्रा मंदबस कर रहे हैं, ठीर चार अच्छा हमारा फाइदा हो रहा है तो देखिए जो खावर हमने आपको दिखाई ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला कि खाने में कोई कमी हो ऐसा कहीं भी बच्छों के साथ मार पीट होती हो और बुजूर्ग उन्होंने भी कहा है कि यहां पर हर सुबीदा मिल रही है और ऐसा वैसा कुछ नहीं है जो कल बुजूर्ग साथ ही इनके यहां पर कैके गए हैं अब एक और हमारे साथ है यहां पर शक्स मजूद है जी बाज़ी क्या ना कि ऐसी बैसी कोई बात नहीं है फिलाल हमारा देत्यव है हमारा फर्ज है कि सच को दिखाना और दैनिक स्टेर समाचार हमेशा सच को आगिल आता है और जैसे कल हमने वो वीडियो एक बाइरल हो रहा था चोचल मीडिया पर हमने देखा पर जैसे को आगिल आता है